हाय फ्रेंड्स, राम राम, ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगी कि Navratri आने वाली है जो कि 26 सितंबर 2022 को पहली Navratri पड़ेगी। तो पहली Navratri यानी कि Navratri ka pahla din किसकी पूजा होती है और उनकी पूजा आप कैसे कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखा और चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। तो अब मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ। Navratri का पर्व 9 दिनों तक बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। Navratri में प्रथम दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। Navratri के पावन पर्व की शुरुआत होते ही Navratri के 9 दिनों तक बड़े ही धूमधाम से सभी माताओं यानी सभी जितनी भी देवी हैं उनकी पूजा बड़े धूमधाम से की जाती है। Navratri के प्रथम दिन माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना की जाती है। माँ शैलपुत्री सौभाग्य की देवी हैं, उनकी पूजा से सभी सुख प्राप्त होते हैं। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री रूप में उत्पन्न होने के कारण माता का नाम शैलपुत्री पड़ा। माता शैलपुत्री का जन्म शैल या पत्थर से हुआ, इसलिए इनकी पूजा से जीवन में स्थिरता आती है। माँ को वृषारूढ़ा उमा नाम से भी जाना जाता है। उपनिषदों में माँ को हेमवती भी कहा जाता है। तो अब बात करते हैं mata Shailputri की कैसे पूजा करेंगे, यानी कि उनकी पूजा विधि क्या है। तो Navratri ka pahla din 26 सितंबर 2022 पड़ेगा। तो इस दिन सुबह उठकर जल्दी स्नान कर ले, फिर पूजा के स्थान पर गंगा जल डालकर उनकी शुद्धि करें। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। माँ दुर्गा को गंगा जल से अभिषेक करें। रात के पहले दिन Kalash sthapna भी की जाती है। पूजा घर में Kalash sthapna के स्थान पर दीपक जलाएं। अब माँ दुर्गा को अर्घ दें। माँ को अच्छत, सिंदूर और लाल पुष्प अर्पित करें। प्रसाद के रूप में फल और मिठाई चढ़ाएं। धूप और दीपक जलाकर दुर्गा चालीसा का पाठ करें और फिर माँ की आरती करें। माँ को भोग भी लगाएं। इस बात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीज़ों का ही भोग लगाया जाता है। इस दिन माँ को सफ़ेद वस्त्र या सफ़ेद फूल अर्पित करें। माँ को सफ़ेद बर्फी का भोग लगाएं। इस तरीके से आप Navratri के पहले दिन यानी कि mata Shailputri की पूजा कर सकती हैं। और इस प्रकार से आप mata Shailputri का पहले दिन पूजा कर सकते हैं और उनका मंत्र का उच्चारण करके उन्हें आमंत्रित कर सकते हैं और उनको आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। तो गाइज़, आज के वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आप Navratri के स्टार्ट हो रही है तो पहले दिन आप mata Shailputri की कैसे पूजा करेंगे, वो विधि मैंने आपको बताई है। तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। जय माता दी।